हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रभास और स्वागत है आपका आपके अपने YouTube चैनल Prabhash Mishra पर। दोस्तों, हमारी भारतीय रेलवे को सकुशल और सुरक्षित चलाने में जितना रेल कर्मचारियों का योगदान है उतना ही योगदान आम नागरिकों का भी होता है। दोस्तों, आम नागरिक भी रेल को सकुशल और सुरक्षित चलाते हैं। दोस्तों, आम नागरिक दुर्घटना को बचाते हैं और इसी के साथ साथ जो ट्रेन में यात्री कर रहे होते हैं उन्हें भी सुझाव देते रहते हैं, ऐसा कि हम नॉर्मली देखते हैं। दोस्तों, ऐसी ही एक बड़ी रेल दुर्घटना को रोका गया है आम नागरिकों के द्वारा, जो कि हो सकती थी समस्तीपुर-मुज़फ़्फ़रपुर रेललाइन पे बिहार संपर्क क्रांति के साथ। दोस्तों, यदि यहाँ पे लोग सजग ना रहते तो यहाँ पे हजारों लोगों की मौत हो जाती और एक बड़ी दुर्घटना होती समस्तीपुर-मुज़फ़्फ़रपुर रेललाइन पे। दोस्तों, क्या ये दुर्घटना होती और कैसे होती और कैसे आम नागरिकों ने इस दुर्घटना को रोका, आज की इस वीडियो में इसी बारे में बात करेंगे। दोस्तों, सारी बातें होंगी इस वीडियो में पूरी डिटेल के साथ। दोस्तों, इससे पहले कि वीडियो शुरू करूँ, मेरा आपसे आग्रह, यदि अब तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके अपनी राय भी जरूर बताएं। और कोई भी सुझाव शिकायत आपका है तो आप इंस्टाग्राम पर जा सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। चलो दोस्तों, अपने वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, हिंदुस्तान टाइम्स और जागरण मीडिया में छपी खबर के मुताबिक दोस्तों होता ही यूं है कि बिहार संपर्क क्रांति, जिसका नंबर 02565 है, दरभंगा रेलवे स्टेशन से अपने नियमित टाइम पे खुलती है और दोस्तों वो समस्तीपुर पहुंचने के बाद मुजफ्फरपुर के लिए निकलती है। दोस्तों, समस्तीपुर से निकलने के बाद जब ये ट्रेन 110 की स्पीड में दुबहा रेलवे स्टेशन को क्रॉस कर रही होती है, तब दोस्तों जो इस ट्रेन के लोको पायलट होते हैं वो देखते हैं कि कुछ लोग दौड़े दौड़े चले आ रहे हैं और ट्रेन को लाल कपड़ा दिखाकर रोकने की कोशिश करते हैं। दोस्तों, यहाँ पे लोको पायलट अपनी सूझबूझ दिखाते हैं और ट्रेन को रोक देते हैं। दोस्तों, फिर लोको पायलट को लेकर लोग एक ऐसी जगह पे पहुंचते हैं जहां पे ट्रेन की पटरी टूटी हुई रहती है, यानी कि करीब 4 से 5 इंच का डिफरेंस हो जाता है दोनों पटरियों के बीच में। और दोस्तों, जब लोको पायलट उस जगह को देखते हैं, उस टूटी हुई पटरी को देखते हैं, तो उनके होश उड़ जाते हैं। फिर वो अपने नज़दीकी रेलवे स्टेशन ढोली को कॉल करते हैं और फिर वहाँ पे सभी ट्रेनों का आवागमन रोक दिया जाता है। फिर दोस्तों वहाँ पे इंजीनियरों की एक टीम पहुँचती है, करीब 2 घंटे का समय लगता है पूरी की पूरी पटरी को मरम्मत करने में और फिर दोस्तों वहां से ट्रेनों को रवाना किया जाता है। इस दौरान बिहार संपर्क क्रांति, वैशाली समेत कई सारी ट्रेनें अलग अलग रेलवे स्टेशनों पर खड़ी होती है और घंटों लेट हो जाती है। दोस्तों, यहाँ पे आम यात्रियों या फिर आम नागरिकों की सूझबूझ के कारण बिहार संपर्क क्रांति और समस्तीपुर-मुज़फ़्फ़रपुर रेललाइन पे एक बड़ा हादसा टल जाता है। दोस्तों, यहाँ पे रेलवे को चाहिए कि ऐसे जो आम नागरिक है उन्हें प्रोत्साहित करे, उन्हें वो प्रोत्साहित या फिर कैश दे के कर सकती है, नगद पुरस्कार, या फिर उन्हें रेलवे में जॉब भी दे सकती है। दोस्तों, इस प्रकार से यदि लोगों को मोटिवेट किया जाएगा तो रेल दुर्घटनाएं निश्चित रूप से कम होगी, इससे यात्रियों को ही फायदा होगा। दोस्तों, इस दुर्घटना के बारे में आपकी क्या राय है कमेंट करके जरूर बताएं। दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे फिर एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।